आज मैं आप सभी लोगों के लिए मटर पुलाव चावल बनाने जा रही हूँ और आप इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो मैंने लिए हैं पुलाव वाले चावल। चावल को मैंने पहले ही साफ़ करके अच्छी तरह से धुल लिया है और इन्हें पानी में भिगोकर लगभग 30 से 40 मिनट के लिए रख दिया था। अब कढ़ाई में लिया है पानी गर्म होने के लिए और फुल फ्लेम पर पानी अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अब मैं इसमें डालूँगी चावल। और इसे चलाऊँगी। आप जब भी चावल उबलने के लिए रखें तो किसी बड़े और गहरे बर्तन में रखें। अब इसे चलाने के बाद मैं इसमें डालूँगी दो से तीन चम्मच रिफाइंड ऑयल, आधा चम्मच सादा नमक और आधा नींबू का रस। रिफाइंड ऑयल डालने से चावल एक दूसरे में चिपकते नहीं हैं और नमक डालने से चावल टूटते नहीं हैं। नींबू डालने से चावल का टेस्ट अच्छा आता है और लगभग आठ मिनट के लिए इसे ढककर रख दूँगी। अब कवर को हटाने के बाद मैं इन्हें चलाऊँगी। चावल उबलते समय आप लगभग दो से तीन बार कवर को हटाकर चलाते रहें। तो कुछ देर के लिए मैंने इसे फिर से कवर कर दिया था और अब इन्हें चलाने के बाद आप देख सकते हैं कि चावल में अच्छी तरह से उबाल आ रहा है और इस तरह से मैं चेक करूँगी कि चावल पके हैं या नहीं। तो कुछ देर के लिए मैं इन्हें फिर से ढक दूँगी। अब कवर को हटाने के बाद मैं एक बार फिर से चावल को चेक करूँगी।
तो आप देख सकते हैं कि चावल पक गए हैं और हल्का सा अभी टाइट है। तो अब मैं फ्लेम को ऑफ कर दूंगी और चावल को मैंने किसी जाली में छान लिया है। आप इस तरह से स्टील की जाली में या फिर किसी सूती कपड़े में इन्हें छान सकते हैं। अब कढ़ाई में लिया है घी, एक चम्मच डाला है देसी घी। अब मीडियम फ्लेम पर घी गर्म हो रहा है और तड़के के लिए लिया है बड़ी इलायची कुटी हुई, काली मिर्च, तेज़पत्ता, दो टुकड़ों में कट किए हुए काजू और छोटी इलायची कुटी हुई। अब तेल गरम होने के बाद फ्लेम को स्लो कर दिया है और तड़के के लिए डाला है जीरा, तेज़पत्ता, बड़ी इलायची, काली मिर्च और छोटी इलायची। अब स्लो फ्लेम पर तड़के को भुनूंगी ताकि तड़का जले नहीं। और अब तड़के का कलर चेंज होने के बाद मैं इसमें डालूंगी काजू। अब काजू का हल्का सा कलर चेंज होने के बाद मैं इसमें डालूंगी उबली हुई मटर। और इसे चलाऊंगी। अब इसे चलाने के बाद मैं इसमें डालूंगी चावल, जिन्हें मैंने उबालकर छान कर रखा था। चावल को पानी में उबाल कर बनाने से इसका चिपचिपापन कम हो जाता है। और अब मैं तड़के के साथ में चावल को चलाऊंगी। इसे चलाते समय फ्लेम को मीडियम किया है। आप देख सकते हैं कि तड़के में चावल अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। और अब इसे चलाने के बाद मैं इसे कवर करके पाँच मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर ढककर रख दूंगी ताकि तड़के की खुशबू इसमें अच्छी तरह से आ जाए। और अब मैंने कवर को हटाया है और आप देख सकते हैं कि पुलाव कैसा बना है।
मैंने सिल्वर की कढ़ाई में पुलाव को फ्राई किया है। इसमें हल्का सा चावल चिपकने लगते हैं। अगर आपके पास नॉन स्टिक कढ़ाई है तो आप उसमें चावल बना सकते हैं। और आप देख सकते हैं कि मटर पुलाव चावल बनकर तैयार हैं। और अब मैं कढ़ाई को फ्लेम से नीचे उतार लूँगी। तो मैंने इसे ढक दिया है और लगभग पाँच से दस मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि मटर पुलाव कैसा बना है। आप इस पुलाव को अपनी मनपसंद मटर पनीर या फिर मशरूम या अपनी मनपसंद सब्जियों के साथ में खा सकते हैं। ये चावल बहुत ही खाने में टेस्टी होता है। तो आप सभी लोगों के लिए मटर पुलाव बनकर तैयार है। आप भी एक बार इस तरह से मटर पुलाव बनाकर ज़रूर ट्राई करें। और अब मैं निकालूँगी इसे इस प्लेट में सर्व करने के लिए। तो आप सभी लोगों के लिए मटर पुलाव बनकर तैयार है। और आप भी इसे एक बार इस तरह से बनाकर ज़रूर ट्राई करें। अगर आप सभी लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।